तो एक बार फिर से आप सबका बहुत बहुत स्वागत करते हैं आपके अपने परिवार अकाउंटिंग गुरु में। तो introduction of accounting lecture number two financial accounting का हम लोग क्या करने जा रहे हैं, पढ़ने जा रहे हैं। इस लेक्चर नंबर टू को हम स्टार्ट करें उससे पहले ज़रा लेक्चर नंबर वन को देख लेते हैं कि लेक्चर नंबर वन में हमने क्या स्टार्ट किया था, क्या पढ़ा था। अच्छा, देखेंगे ज़रा ध्यान से। हमने सबसे पहले बात आपकी की थी ब्रांच ऑफ अकाउंटिंग की, मैंने आपसे चर्चा किया था, जिसमें मैंने आपको ये ब्रांच ऑफ अकाउंटिंग बताया था, जिसमें financial accounting, cost accounting, management accounting, tax accounting, social responsibility accounting, HRM और इन सब का जो तीनों क्लासिफिकेशन था या इन तीनों का जो आपका एक निचोड़ था वो आपका क्या था, रिकॉर्डिंग, क्लासिफिकेशन और समराइजेशन था। फिर उसके बाद और भी सारी चर्चा हुई थी जिसमें मैंने आपको डेफिनेशन या मीनिंग ऑफ द अकाउंटेंसी के बारे में बताया था और इस मीनिंग ऑफ अकाउंटेंसी में मैंने आपको बताया था कि accounting is the art of the recording, is the art of the recording और classification, summarization and significant manner in the terms of the money. और साथ ही साथ ये जो डेफिनेशन आपकी दी गई थी, ये डेफिनेशन आपकी दी गई थी ए आई सी पी ए के द्वारा, ये डेफिनेशन आपकी क्या की गई थी, दी गई थी। तो इन सब चीज़ों को हम लोग वन बाय वन पढ़े थे। और मैं आपसे एक ही चीज़ कहूँगा कि अगर आपने प्रीवियस वाला लेक्चर नहीं पढ़ा है तो बेटा प्रीवियस वाला लेक्चर ज़रूर पढ़ लीजिए, क्योंकि बहुत ऐसे ऐसे बेसिक बेसिक एलिमेंट थे जो कि हम लोगों ने डिस्कस किए थे। जैसे इकोनॉमिक एलिमेंट क्या होता है, आइडेंटिफिकेशन क्या होता है, ऑर्गेनाइजेशन क्या होता है, यूज़र कौन कौन से होते हैं, या जो हमारा ये फंडामेंटल ऑफ अकाउंटिंग था जिसमें मैंने आपको बताया था कि फंडामेंटल ऑफ अकाउंटिंग को हम लोग अकाउंटिंग इक्वेशन भी कहते हैं, जिसमें आपने एसेट्स, लाइबिलिटी, ओनर इक्विटी, इन सब के बारे में पढ़ा था। और साथ ही साथ हमने एक आपको फॉर्मूला भी बताया था कि assets is equal to capital plus liability, और फिर अगर लाइबिलिटी निकालना हो तो एसेट्स माइनस कैपिटल, और अगर कैपिटल निकालना हो तो एसेट्स माइनस लाइबिलिटी। तो इन सब चीज़, इन सारी चीज़ों को हम लोगों ने क्या किया था, वन बाय वन सारा कंप्लीट कर लिया था, देख लिया था। तो चलिए फिर आज की क्लास में स्टार्ट करते हैं हम लोग फीचर ऑफ द अकाउंटिंग। अच्छा, फीचर ऑफ अकाउंटिंग में आपने ये सारे पॉइंट देख लिए थे, recording of transaction, classification, summarization, analysis, communication, ये हमारा कंप्लीट हो चुका था। ठीक है, तो अब बारी आज की है, जरा हेडिंग जरा सभी लोग लिख लीजिए, ऑब्जेक्टिव ऑफ अकाउंटिंग, यानी जो हम अकाउंटिंग कर रहे हैं, जो हम Financial Accounting कर रहे हैं। देखिए एक चीज़ जानिए, यहाँ पे चाहे ऑब्जेक्टिव ऑफ अकाउंटिंग बोल दे या फिर आपका objective of the financial accounting बोल दे, आंसर सबका सेम ही रहेगा। क्लियर हो गया? तो देखिए सबसे पहला आपका ऑब्जेक्टिव क्या है, पहला पॉइंट कहता है to maintain a systematic record of the business transaction.
To maintain the systematic record of the business transaction. यहाँ पर एक चीज़ आपको समझनी है ध्यान से। देखो, आपने कल की क्लास में, यानी जो आपकी प्रीवियस की क्लास है, वहाँ पे मैंने आपको ट्रांजेक्शन के बारे में बताया था। क्यों भाई सानिया, ट्रांजेक्शन के बारे में मैंने आपको बताया था। बताइए मुझे ट्रांजेक्शन क्या होता है? याद ही नहीं होगा किसी को। चलिए आप बताइए दीपा। बिल्कुल सही आंसर इनका। इन्होंने कहा कि सर जो बायर और सेलर के बीच में रिलेशन होता है उसी को हम क्या कहते हैं, ट्रांजेक्शन कहते हैं। अब जब एक बार ट्रांजेक्शन को आइडेंटिफाई कर लिया आपने, ध्यान से सुनिएगा, जब एक बार आपने ट्रांजेक्शन को क्या कर लिया, आइडेंटिफाई कर लिया कि सर ये फाइनेंशियल ट्रांजेक्शन है, अब क्या करें सर, अब उसका आप बाउचर क्रिएट करो। आप उसका क्या क्रिएट करो, बाउचर क्रिएट करो। देखो एक चीज़ जानो, या तो आप बाउचर इशू करोगे या तो आपको बाउचर रिसीव होगा। अब आप कहोगे कि सर हम बाउचर इशू कब करते हैं? अरे भाई जब आप सामान बेचते हैं तो आप बाउचर क्या करेंगे, इशू करेंगे ना। और जब आप सामान खरीदेंगे तो आपको बाउचर क्या होगा, रिसीव होगा। अब ये जो बाउचर है या तो आपको रिसीव होगा या तो आप इसको क्या करोगे, इशू करोगे। आर मतलब रिसीव, एस मतलब क्या आपका, इशू, ठीक है। तो अब इसी बाउचर को आप क्या करते हो, रिकॉर्ड करते हो। इसी बाउचर को बेटा जी क्या करते हो आप, रिकॉर्ड करते हो। और सर कैसे रिकॉर्ड करते हैं जरा बताओ मुझे, कौन बताएगा? चलो देखो मैंने लिख ही दिया, किसके माध्यम से, जर्नल एंट्री के माध्यम से करते हैं। अब यहाँ पर एक चीज़ आपको समझनी है और वो ये है कि ये जो बाउचर होता है ना बेटा, इसी को हम लोग एविडेंस भी कहते हैं, ठीक है, एविडेंस ऑफ ट्रांजेक्शन कहते हैं। ध्यान से सुनिएगा भैया, इसे हम लोग क्या कहते हैं, एविडेंस ऑफ ट्रांजेक्शन कहते हैं। एक नंबर का सवाल आएगा कि explain the evidence of transaction, आप सीधा नाम दे देना क्या, बाउचर। आप सीधा नाम दे देना क्या आपका, बाउचर। समझ में आ गया कि नहीं आ गया? एक बार पढ़िए क्या लिखा है। कहता है accounting to use to maintain the systematic record of all the financial transaction in the book of the account. ये लाइन क्लियर हो गई। उसके बाद कहता है for all the transaction are recorded in the chronological order in a journal entry and then post to principal book that is the ledger. यानी सिर्फ जर्नल एंट्री से ही हमारा काम नहीं बनेगा, बल्कि इस जर्नल एंट्री को हमें क्या करना है, पोस्ट भी करना है। अब भाई कहाँ पोस्ट करना है सर, लेजर में पोस्ट करना है। कहाँ पोस्ट करना है आपका, लेजर में पोस्ट करना है, क्योंकि यहाँ पे दो स्टेप आपको देखने को मिल रहे हैं। देखो अगर आप ध्यान से देखोगे ना तो ये दोनों जो स्टेप आपको दिख रहे हैं, इन दोनों को आप ये भी कह सकते हो कि सर ये बुक कीपिंग है, क्योंकि लास्ट क्लास में मैंने आपको बुक कीपिंग के बारे में बहुत डिटेल में बताया था। बताया था कि नहीं बताया था? तो पहला जो अमाउंट, पहला जो एलिमेंट या पहला जो ऑब्जेक्टिव है वो आपका किससे रिलेटेड है, बुक कीपिंग से रिलेटेड है। <laughs> पॉइंट क्लियर हो गया बेटा। आइए अब दूसरा पॉइंट करते हैं, दूसरा पॉइंट देखते हैं।
अब दूसरा पॉइंट देखिए, देखिए दूसरा पॉइंट क्या कहता है, कहता है to ascertain the profit and loss. Sir ये क्या होता है? अच्छा एक बात बताओ भैया, ये जो आप रिकॉर्डिंग कर रहे हो, ये जो आप क्या कर रहे हो, रिकॉर्डिंग कर रहे हो, ये क्यों कर रहे हो? अब आपको अगर याद हो तो हम लोगों ने लास्ट क्लास में एक अकाउंटिंग साइकिल पढ़ी थी, याद है? अकाउंटिंग साइकिल पढ़ी थी, ए ये रही वो साइकिल। तो देखो रिकॉर्डिंग के बाद, रिकॉर्डिंग के बाद क्या आया था, क्लासिफिकेशन आया था, यानी ये पहला ऑब्जेक्टिव यहीं पे ख़त्म हो गया। अब दूसरा ऑब्जेक्टिव क्या कहता था, समराइजेशन। अब देखो समराइजेशन इसीलिए ना ताकि हमको पता चल सके कि एक्चुअल में हमारा प्रॉफिट क्या है, हमारा लॉस क्या है। अब देखो एक नंबर का सवाल आपसे पूछेगा, ज़रा बताओ प्रॉफिट और लॉस कैसे पता करेंगे? तो आंसर क्या है सर, प्रॉफिट और लॉस कैसे पता करेंगे? समराइजेशन की हेल्प से, क्योंकि प्रॉफिट और लॉस समराइजेशन में ही तो आएगा, जिसमें आप ट्रायल बैलेंस बनाते हो, जिसमें आप प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट बनाते हो, ट्रेडिंग अकाउंट बनाते हो, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट बनाते हो, या आप ये भी कह सकते हो कि सर हम यहाँ से नेट रिजल्ट भी तो पता कर रहे हैं। पॉइंट समझ में आ गया कि नहीं आ गया? ये वाला पॉइंट समझ में आ गया? चलिए जल्दी से आगे बढ़ते हैं फिर। अब एक बार पढ़ लेते हैं। देखो एक चीज़ जानो, जो प्रीवियस का लेक्चर है आपका ना, वो एक दूसरे के साथ इंटरलिंक है। अगर आपने पिछला वाला लेक्चर नहीं देखा है तो आपको ये वाला लेक्चर समझ में नहीं आने वाला है, लेकिन हाँ पिछला देखे हो तो चीज़ें समझ में आ रही होंगी। आ रही हैं कि नहीं आ रही हैं? आ ही रही होंगी। चलिए पढ़िए ज़रा लिखा क्या है इसमें। कहता है कि every businessman is keep to know the result, every businessman is keep to know the result of the business operation periodically. Periodically का मतलब क्या होता है? पीरियोडिकली का मतलब होता है टाइम टू टाइम बेटा, पीरियड टू पीरियड, ठीक है, टाइम टू टाइम यानी पीरियड टू पीरियड पीरियड। और जनरली हमारे Financial Accounting का जो पीरियड होता है वो बारह महीने का होता है। कितने महीने का होता है आपका? बारह महीने का होता है। ये हम आगे पढ़ेंगे, परेशान ना होइए अभी। फिर आगे कहता है to check where the financial business, where the, where the business to earn, देखो क्या लिखा है, प्रॉफिट और इंक्लूडेड लॉस। या तो आप प्रॉफिट कमाएँगे या तो लॉस हो जाएगा आपको, ठीक है। लॉस नहीं कमाया जाता, लॉस हो जाता है। इसीलिए यहाँ पे शब्द क्या लिखा है, अर्नड प्रॉफिट, यानी प्रॉफिट कमाना है और लॉस क्या है, हो जाता है। We, we prepare the profit and loss account. बताइए समझ में आ गया कि नहीं आ गया? ठीक, चलो अब तीसरा पॉइंट देखते हैं, तीसरा ऑब्जेक्टिव देखते हैं। अब तीसरा ऑब्जेक्टिव क्या कहता है कि to determine the financial position, to determine the financial position. अब फाइनेंशियल पोजीशन कैसे पता चलेगा? देखो एक चीज़ जानो, फाइनेंशियल पोजीशन पता चलेगा आपके किससे?
बैलेंस शीट से, या आप ये भी कह सकते हो कि फंडामेंटल ऑफ Account से। इससे पता कर सकते हो आप, फंडामेंटल ऑफ Account से पता कर सकते हो। क्यों? क्योंकि बैलेंस शीट में तीन एलिमेंट रहते हैं, एसेट्स रहता है, कैपिटल रहता है और क्या रहता है आपका, लाइबिलिटी रहता है। बताओ समझ में आया कि नहीं आया? एक बार पढ़िए जरा जल्दी से। Another important objective to determine the financial position of the business to check the value of the assets and liability. Sir इसमें कैपिटल तो नहीं लिखा है, इसमें कैपिटल तो नहीं लिखा है, खाली एसेट्स एंड लाइबिलिटी लिखा है। अरे भाई एसेट्स लिखा है खाली ना, तो कैपिटल का फॉर्मूला क्या होता है? एसेट्स माइनस लाइबिलिटी ही तो होता है। यानी अगर आप एसेट्स और कैपिटल को जैसे ही एनालाइज करोगे, सॉरी जैसे ही आप एसेट्स और लाइबिलिटी को जैसे ही एनालाइज करोगे, ऑटोमेटिक कैपिटल आपके सामने निकल के आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा? ऑटोमेटिक निकल के आ जाएगा। क्लियर हो गया। फिर उसके बाद अगला देखिए, चौथा ऑब्जेक्टिव देखिए, कहता है to provide the information to the various user. अब वेरियस यूजर, लास्ट क्लास में मैंने आपको यूजर के बारे में बताया था, कितने तरीके के यूजर होते हैं भाई? दो तरीके के, बिल्कुल सही बात है, इंटरनल यूजर और एक्सटर्नल यूजर। इंटरनल यूजर कौन होते हैं? जो हमारे घर से रिलेटेड होते हैं, घर से मतलब हमारे ऑर्गेनाइजेशन से, है ना, जो सारे एम्प्लॉय हो गए, सारे ओनर हो गए, ये हमारे घर के हो गए, ये हमारे इंटरनल हो गए। और एक्सटर्नल कौन हो गए सर? जो बाहर के लोग हैं, सप्लायर हो गए, सप्लायर हो गए, बैंकर हो गए, है ना, कस्टमर हो गए। समझ में आ गया कि नहीं आ गया? तो ये जो इन्फॉर्मेशन मांगते हैं इनको वो दे देनी है। लेकिन एक बात याद रखना है, क्या? इनको इनकी औकात के आधार पे ही इंफॉर्मेशन देनी है। मतलब सर क्या है, जैसे एक ऑनर है, अब ओनर तो कुछ भी मांग सकता है, आप उसको कुछ भी दे सकते हो, है ना। लेकिन अगर एम्प्लॉई है तो क्या एम्प्लॉई को आप सारी डिटेल दे दोगे? जो इंपॉर्टेंट डिटेल है वो भी दे दोगे? आंसर है नहीं सर। क्यों? क्योंकि उसकी अथॉरिटी नहीं है। और अगर एम्प्लॉई आपकी इंफॉर्मेशन को लेकर किसी दूसरे कंपटीटर के पास पहुंच गया आपके, तो प्रॉब्लम होगी कि नहीं होगी? हंड्रेड परसेंट प्रॉब्लम होगी। आपको एक एग्जांपल देता हूँ, एक कंपनी जिसका नाम था जेबीएल, एक कंपनी जिसका नाम है बूट, याद है ना? बूट के मालिक कौन है? अमन, अमन नाम है। पहले वो जेबीएल में काम करते थे। अब सोचो जेबीएल की सारी टेक्नोलॉजी को उठा के उन्होंने किस पे लगा दिया? बूट पे लगा दिया। जेबीएल एक समय में साउंड की दुनिया में टॉप पे थी, आज के समय में जेबीएल घटती जा रही है। कारण क्या है? क्योंकि सारी इंफॉर्मेशन, सारी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन किसके पास थी? अमन, जो कि एम्प्लॉय थे। और आज वो इंफॉर्मेशन का यूज़ किसके पास कर रहे हैं? अब वो अपनी खुद की कंपनी यानी बूट के पास कर रहे हैं। एक चीज़ जानिए, अब आप स्वयं सोचो ना, रावण क्यों मरा? स्वयं सोचो रावण क्यों मरा? अगर वो विभीषण को जानकारी ना देता तो क्या राम जी मार पाते? नहीं मार पाते। माना कि वो जगत के भगवान जी हैं, लेकिन फिर भी नहीं मार पाते, नहीं मार पाते। तो इसीलिए इन्फॉर्मेशन उतनी ही देना जितना हाँ, उसके लिए आवश्यक हो। समझ में आ गया ना? हाँ हाँ, क्या है ना कि आप लोग भावनाओं में बह के एकदम सब कुछ बता देते हैं, ठीक है, भावनाओं में रह के सब बता देते हैं। आइए आगे देखेंगे, आइए। <clears throat> और वैसे भी बेटा आगे देखेंगे, कहता है provide the information to the various interested party and stakeholder. Stake holder का मतलब यहाँ पे बेटा किससे है? आपके ओनर से है। Is one of the most important objective of the accounting. It help to make the good financial decision. It help to make the good financial decision, यानी आप उनकी आवश्यकता के अनुसार उनको जानकारी देंगे तो वो फिर डिसीजन लेंगे कि क्या करना है और क्या नहीं करना है। क्लियर हो गया। और फिर एक और ऑब्जेक्टिव है और वो क्या है? टू असिस्ट द मैनेजमेंट। अब एक चीज़ जानो बेटा, अगर आपको याद हो तो जब आप अकाउंटिंग साइकिल पढ़ रहे थे तो अकाउंटिंग साइकिल में समराइजेशन के बाद एक पॉइंट आया था, याद है ना? एनालाइजिंग, इंटरप्रिटेनिंग, कम्युनिकेशन। और मैंने क्या कहा था कि ये किसकी बात करता है? मैनेजमेंट अकाउंटिंग की बात करता है। यानी मैनेजमेंट करता क्या है, एक बात बताओ। अगर आपसे पूछूं कि मैनेजमेंट करता क्या है तो आप कहोगे सर मैनेजमेंट ऑर्गेनाइजिंग करता है, प्लानिंग करता है, असिस्टिंग करता है, स्टाफिंग करता है, कंट्रोलिंग करता है, है ना। मैनेजमेंट ओवरऑल आपके बिजनेस को चलाने के लिए रिस्पॉन्सिबल है। तो वो इंफॉर्मेशन जब आप उसको देंगे तो ही तो वो एक परफेक्ट डिसीजन ले पाएगा कि नहीं ले पाएगा, एक परफेक्ट डिसीजन ले पाएगा कि नहीं ले पाएगा। और जब एक परफेक्ट डिसीजन लेगा तो एक बढ़िया सी पॉलिसी बनेगी, और जब बढ़िया सी पॉलिसी बनेगी तो बिजनेस अच्छे से क्या करेगा बेटा, रन करेगा। पॉइंट क्लियर हो गया कि नहीं क्लियर हो गया? इसीलिए लास्ट में लिखा है क्या, इसीलिए लास्ट में क्या लिखा है, टू असिस्ट द मैनेजमेंट। यानी इंफॉर्मेशन मैनेजमेंट को क्या करती है, एक तरीके से सुरक्षा प्रदान करती है ताकि वो डिसीजन को लेने में हेल्प हो सके। क्लियर हो गया। चलिए इसमें आगे लिखिए, इसमें लिखा क्या है, by analysing the financial data and providing the interpretation in the forms of the report. क्या शब्द लिखा है बेटा, report. Accounting assistant management is the handling the business operation effectively. जैसे आप डॉक्टर के पास जाओ, डॉक्टर ने कहा, आपने कहा भैया हमको बुखार है, तो डॉक्टर ने एक बार दो बार दवाई लिखी लेकिन बुखार नहीं कंट्रोल हो रहा है, तो वो फिर क्या करेगा, जा भैया चेक कराए क्या हुआ, जांच करा लीजिए। अब जब रिपोर्ट लेकर जाएंगे, रिपोर्ट देखेगा तभी तो वो आगे की दवाई को अलाउ करेगा कि नहीं करेगा। समझ में आ गया अब इस तरीके से। चलो, तो ये आपके क्या है बाबू, ऑब्जेक्टिव हैं। एक बार फिर से फटाफट देख लेते हैं। देखो साथ ही साथ याद करने का प्रयास करिए, और इसको नोट करने के लिए आपके पास एक विकल्प है, या तो आप वीडियो को रोक कर नोट कर सकते हैं, या फिर आप नीचे जो नंबर दिया गया है इस नंबर पे आप हमें मैसेज करिएगा, हम आपको इसका पीडीएफ भेज देंगे। ठीक है। बाकी जो हमारे ऑफलाइन वाले बच्चे हैं, निश्चिंत रहें बेटा, आपको अगले सोमवार तक ये नोट्स आपको क्या हो जाएगा, मिल जाएगा, ठीक है। लेकिन हाँ, ये बेसिक बेसिक चीज़ें आप नोट करते रहिएगा, ठीक है बेटा। चलिए एक बार फिर से देख लेते हैं जल्दी से। पहला ऑब्जेक्टिव क्या था, जरा बोलिए मेरे साथ। पहला ऑब्जेक्टिव क्या है? To maintain the systematic record of the business transaction. दूसरा क्या, हाँ हेडिंग लिख लो बेटा, खाली हेडिंग लिख लो ना, हाँ खाली हेडिंग हेडिंग लिख लो, मजा आएगा। जल्दी जल्दी लिखो, to maintain the systematic record of business transaction. पहला हो गया, ये दूसरा हो गया। To ascertain the profit and loss. तीसरा टू डिटरमाइन फाइनेंशियल पोजीशन। चौथा to provide information to various user. चलिए हो गया सबका, बहुत सुंदर। आगे बढ़ते हैं। देखिए, अगर आप लोग ऑफलाइन क्लास को ज्वाइन करना चाहते हैं, जो बच्चे सुल्तानपुर से बिलोंग करते हैं वो आ, हमारे अकाउंटिंग गुरु सेंटर पे आएँ और जो सेंटर का एड्रेस है वो आप नीचे दिए गए नंबर पे आप हमें मैसेज करेंगे, आपको सेंटर का एड्रेस भेज दिया जाएगा। Financial accounting BCom second semester, BCom third semester से लेकर जो बाकी सेमेस्टर की क्लासेस हैं वो चल रही हैं। आइए ज्वाइन करिए और एक बेहतर भविष्य की तरफ आप लोग एक बढ़िया सा कदम उठाइए, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। अब अगला पॉइंट देखते हैं बेटा, कहता है इंपॉर्टेंस ऑफ अकाउंटिंग। देखो एक चीज़ जानो, अगर आपने फीचर पढ़ लिया, आपने ऑब्जेक्टिव पढ़ लिया, तो इम्पोर्टेंस भी इसी का मिला जुला ही रिजल्ट है। ध्यान से सुनिए भैया, इंपॉर्टेंट भी इसी रिजल्ट, इसी का क्या है, मिला जुला रिजल्ट है। कैसे, जरा देखो, कहता है keep to record the business transaction. बताइए क्या ये पॉइंट आपको समझाने की आवश्यकता है?
बताइए क्या ये पॉइंट मुझे समझाने की आवश्यकता है? ऑलरेडी बता चुका हूँ। दूसरा, facility decision making of the management, बताइए क्या ये पॉइंट भी समझाने की आवश्यकता है मुझे? आंसर है नहीं, क्योंकि अभी अभी इसको डिस्कस किया है। फिर आगे कहता है कम्युनिकेशन रिजल्ट, कम्युनिकेट रिजल्ट, यानी रिजल्ट किसको, या तो एक्सटर्नल या तो क्या आपके इंटरनल, इन्हीं को तो करना है भैया, ठीक है। हेडिंग लिख लो, हेडिंग लिख लो जल्दी से, keep to record the business transaction, ठीक है, facilitate the business making of the management, communication result, और फिर अगला क्या है, मीट द लीगल रिक्वायरमेंट। ये पॉइंट आपको समझना है, ध्यान से सुनिए बेटा, ये पॉइंट आपको समझना है, मीट द लीगल रिक्वायरमेंट, ध्यान देंगे। देखिए एक चीज़ जानिए बाबू, ध्यान देंगे। देखिए जब भी, भी आप अकाउंटिंग की बात करते हैं तो अकाउंटिंग ऐसे नहीं है कि कोई भी आ, किसी आ, आपने मन किया तो चलो आज अकाउंटिंग कर लें, ऐसा नहीं है बेटा। एक प्रॉपर रूल और रेगुलेशन के अकॉर्डिंग आपको अपना अकाउंटिंग क्या करना पड़ता है, रिकॉर्ड करना पड़ता है। अपने इंडिया की अगर हम बात करें तो अपने इंडिया में जो भी अकाउंटिंग की रूल और रेगुलेशन की पावर होती है वो किसके पास होती है, आई सी ए आई के पास होती है, ठीक है, जिसे हम institute of chartered accountant of India कहते हैं। यानी ये जो आई सी ए आई है ये सारे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड, सारे अकाउंटिंग प्रिंसिपल, सारे अकाउंटिंग रूल एंड रेगुलेशन को बनाने के लिए क्या है, जिम्मेदार है, ठीक है। और आई सी ए आई के साथ साथ आपका देखो कंपनी एक्ट, ये भी रिस्पॉन्सिबल है आपके अकाउंटिंग को मेंटेन करने के लिए। एक कंपनी अकाउंट के साथ आपका incometax एक्ट भी रिस्पॉन्सिबल है, ठीक है। incometax एक्ट के साथ साथ आपका जीएसटी भी आपका क्या है, रिस्पॉन्सिबल है। यानी कहने का मतलब ये है कि बिजनेस को चलाने के लिए जो भी आपके एक्ट बनाए गए हैं आपके गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा, उन सबको आपको क्या करना है, फॉलो करना है। और उन सबको जब आप फॉलो करोगे तो आपको उन्हीं के आधार पे अपने बुक्स ऑफ अकाउंट को क्या करते रहना है, प्रिपेयर करके चलना है। समझ में आ रहा है? जैसे आप इन कंपनी अकाउंट की बात करोगे, कंपनी एक्ट की बात करोगे, तो वहाँ पे आप प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट नहीं बनाओगे, बल्कि वहाँ पे आप प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट बनाओगे। जी, वहाँ पे अकाउंट शब्द हट के क्या लग जाता है, स्टेटमेंट शब्द लग जाता है। समझ रहे हैं? तो ठीक उसी प्रकार जब आप incometax की बात करोगे तो जो चीज़ें आपने ट्रेडिंग अकाउंट या पीएल अकाउंट में माइनस कर रखी हैं, वो चीज़ें आपके incometax के अकॉर्डिंग हो सकता है आपको प्लस करनी पड़ जाए, क्योंकि वहाँ पे कुछ ऐसे एक्सपेंस जो कि अलाउ ही नहीं होते, जैसे डेप्रीसिएशन, सॉरी माफ़ करिएगा, डेप्रीसिएशन अलाउ होता है। जैसे आपका क्या कहते हैं, ये मान लीजिए प्रोविज़न, जैसे आपका क्या प्रोविज़न, आप प्रोविज़न जैसे नॉर्मल Account में बना रहे हो तो वहाँ पे आप डेबिट साइड में करके आपने माइनस कर दिया, लेकिन incometax कहता है ना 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 कोई प्रोविज़न नहीं है, सब जोड़ो सब जोड़ो, ठीक है। तो बहुत सारे ऐसे एक्सपेंस हैं जो कि आप माइनस कर चुके हो, लेकिन incometax के द्वारा आप, incometax के अनुसार आपको उसको फिर से क्या करना पड़ेगा, प्लस करना पड़ेगा। जब आप incometax पढ़ेंगे, प्रॉफिट एंड लॉस, प्रॉफिट नहीं बिजनेस एंड प्रोफेशन वाला चैप्टर पढ़ेंगे, तो वहाँ पे ये सारी चीज़ें आपको बहुत अच्छे से समझ में आएंगी। क्लियर हो गया। अभी फिलहाल इस वाले पॉइंट को देखिए, कहता है proper accounting help organisation ensure the accurate, accurate reporting of the financial assets and liability. Tax authority such as US, बताइए हमारे देश का तो पता ही नहीं है, दूसरे देश का हमें पढ़ना पड़ रहा है, ठीक है, पढ़ लीजिए एक बार। Tax authority of the US क्या है, internal revenue service I R S. फिर कनाडा वाला क्या है बेटा, सी आर ए। अच्छा अपने इंडिया का मैंने बता दिया है ना, हाँ अपने इंडिया का भी जानते रहो, revenue agency, Canada revenue agency. Clear हो गया बेटा। तो ये सिस्टम है जो अपने अपने देश में क्या करते हैं, फॉलो करते हैं, ठीक है बेटा। आप यहाँ पे देखो आईसीआई वाला मैंने अपने भारत का बता दिया, कंपनी वाला अपने भारत का बता दिया, टैक्स वाला अपने भारत का बता दिया, जीएसटी वाला अपने भारत का बता दिया। मैं किताब के ऑथरों से भी कहूँगा कि मालिक लोग आप भी इसको दिखा देते तो मज़ा आ जाता। लेकिन क्या होता है ना कि जैसे अभी आईपीएल का ऑक्शन हुआ है तो इंडियन खिलाड़ियों की वैल्यू कम की गई है और जो बाहर के खिलाड़ी हैं उनकी वैल्यू बहुत ज़्यादा की गई है। सोचो, आप सोचो, हमारे ही देश के लोग हमारे ही लोगों को पसंद नहीं कर रहे हैं और बाहर के लोगों को वो ज़्यादा पसंद कर रहे हैं। ये सबसे दे, ये देश की सबसे बड़ी विडंबना है, ये जानिए। चलिए अब आगे देखते हैं बेटा, इतना पॉइंट हमारा क्लियर हो गया। एक बार फिर से देख लेते हैं, शुरुआत से शुरू कर लेते हैं। पहला क्या था आपका, keep the record of the business transaction. दूसरा क्या है बेटा, facilitate the decision making for the management. फिर उसके बाद क्या है आपका, कम्युनिकेशन रिजल्ट। फिर क्या है आपका, मीट द लीगल रिक्वायरमेंट। ये सारे के सारे आपके क्या हैं बेटा, इंपॉर्टेंट्स हैं किसके, अकाउंटिंग के। ये सारे के सारे आपके इंपॉर्टेंट्स हैं, ठीक है। चलिए अब कुछ और बातें कर लेते हैं, कुछ और पॉइंट को देख लेते हैं ताकि ये चैप्टर हमारा जल्द से जल्द क्या हो जाए, ख़त्म हो जाए, ठीक है। देखो अगला पॉइंट क्या है आपका, देखो यहाँ पे तीन चीज़ें आपको एक्सप्लेन की गई हैं। पहला है बुक कीपिंग, दूसरा है अकाउंटिंग और तीसरा क्या है आपका अकाउंटेंसी। पहला क्या है बुक कीपिंग, दूसरा क्या है अकाउंटिंग और तीसरा क्या है आपका अकाउंटेंसी। बहुत ध्यान से समझो, इसको याद नहीं करना, इसको खाली समझना है। समझो ध्यान से। जब आप बुक कीपिंग की बात करते हो ना बेटा, तो बुक कीपिंग में सबसे पहले क्या आता है, आइडेंटिफिकेशन आता है। फिर क्या आता है, मेजरिंग आता है। मेजरिंग क्या मतलब कितनी वैल्यू है उसकी। आइडेंटिफिकेशन किस चीज़ की होगी, सोचो, मन में जवाब दो।
फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन, क्या ये ट्रांजैक्शन फाइनेंशियल है या फाइनेंशियल नहीं है? और मान लीजिए नहीं है तो, अरे नहीं है तो रिकॉर्ड ही नहीं करेंगे, नहीं है तो मेजर ही नहीं करेंगे। एक बात बताओ, मान लीजिए मेरी कोचिंग के बाहर एक लड़का खड़ा है, ठीक है, अब वो मेरी कोचिंग का है ही नहीं, तो मैं उससे बात ही क्यों करूं? हाँ, मेरी कोचिंग का लड़का रहेगा तो मैं उससे बात करूंगा, सही है कि नहीं है? तो बात अब मैं क्यों बात करूं भाई, मैं अपने उसमें रहता हूँ, एरोगेंट में रहता हूँ। तुम मेरे हो तो मेरे रहोगे, और मेरे नहीं हो तो फिर मेरे भी नहीं रहोगे। नहीं नहीं, दूसरे के रहो, मेरे ना रहो, ठीक है भाई। सीधा सा सिद्धांत, आप मेरे हैं मैं आपका हूँ, आप मेरे नहीं हैं तो मैं आपका बिल्कुल नहीं हूँ। आगे देखिए, इसमें क्या लिखा है, आइडेंटिफिकेशन, आइडेंटिफिकेशन, ठीक है। फिर क्या है, मेजरिंग। मेजरिंग मतलब पैसे में आप उसको मेज़र करो, दस रुपये का है, सौ रुपये का है, एक लाख का है, दस लाख का है, एक करोड़ का है, मेज़र करो आप उसे। हाँ, फिर उसके बाद आफ्टर द मेजरिंग आप उसे क्या करोगे, रिकॉर्डिंग। और फिर क्या करोगे, क्लासिफिकेशन। मतलब यहाँ पे आप चार एक्टिविटी को शामिल करते हैं। वैसे देखा जाए बेसिक दो ही एक्टिविटी हैं, ध्यान से सुनिएगा, बेसिक दो ही एक्टिविटी हैं। एग्जाम में मान लीजिए ये आ जाए कि what are the activity of the book keeping, तो आप सिर्फ यही दो नाम लिखिएगा, ये सिर्फ दो नाम लिखिएगा, लेकिन फॉर द डेफिनेशन आपको ये चारों लिखना पड़ेगा। फॉर द डेफिनेशन आपको ये क्या करना पड़ेगा, चारों लिखना पड़ेगा। क्लियर हो गया कि नहीं क्लियर हो गया बेटा? पॉइंट क्लियर हो गया? एक बार, एक बार पढ़ लीजिए। कहता है book keeping is the part of the accounting, accounting is not a part of book keeping. True और फॉल्स में नंबर आएगा यहाँ पे, ध्यान से सुनिए, ट्रू फॉल्स में क्वेश्चन आ सकता है। क्या लिखा है, book keeping is the part of accounting, answer है हाँ। लेकिन अगर ये दे दे accounting is the part of book keeping, ना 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 ना, क्लियर हो गया ना? आगे देखो, तो ट्रू फॉल्स में ये क्वेश्चन आ सकता है, इसको आप लोग लिख लीजिए, लिख लीजिएगा जरूर बेटे, ठीक। चलो आगे देखेंगे। फिर अगला पॉइंट क्या है आपका, अकाउंटिंग। अब अकाउंटिंग की बात करते हैं। देखो एक चीज़ जानो, अकाउंटिंग की शुरुआत ही किससे होती है आपकी, बुक कीपिंग के खत्म होने से। मानी मतलब जैसे ही बुक कीपिंग खत्म होता है, यानी जैसे ही क्लासिफिकेशन वाला स्टेप स्टार्ट होता है, सॉरी जैसे ही क्लासिफिकेशन वाला स्टेप क्या होता है, खत्म होता है, ऑटोमेटिक अकाउंटिंग वहीं पे शुरू हो जाता है। क्या लिखा है, accounting is the wider concept and actually it mean where, क्या लिखा है, वेयर बुक कीपिंग, ये शब्द क्या लिखा है, एंड। इट इंक्लूड, बेटा देखो क्या लिखा है, समराइजिंग। इट इंक्लूड क्या बेटा, summarising, interpreting and communication of financial transaction, financial data to the user of the financial statement. यानी यहां पे आपका क्या आता है, समराइजिंग आता है। समराइजिंग के बाद क्या आता है, इंटरप्रिटेनिंग आता है। इंटरप्रिटेनिंग के बाद क्या आता है, कम्युनिकेशन आता है। क्लियर हो गया? यानी बुक कीपिंग।
plus summarising, interpreting और लास्ट क्या है आपका? कम्युनिकेटिंग, ठीक है, कम्युनिकेटिंग या कम्युनिकेशन। क्लियर हो गया बेटा, ये डेफिनेशन क्लियर हो गई। अब उसके बाद आगे बात करते हैं अकाउंटेंसी। देखो अकाउंटेंसी की जब आप बात करते हो ना, तो Account, अकाउंटेंसी की हिंदी जानते हो क्या होता है? अकाउंटेंसी को हिंदी में क्या कहते हैं? हिंदी में कहते हैं लेखा शास्त्र। और शास्त्र का मतलब क्या होता है? कंप्लीट नॉलेज। शास्त्र का मतलब क्या होता है? कंप्लीट नॉलेज। यानी कहने का सीधा सीधा मतलब ये है कि जो अकाउंटेंसी होता है, it's referred to the systematic knowledge of the principle and technique which were applied in accounting. यानी ये जो अकाउंटेंसी है ये आपका क्या है? कंप्लीट इंफॉर्मेशन होती है, कंप्लीट नॉलेज होती है। और कंप्लीट नॉलेज, कंप्लीट इंफॉर्मेशन किसका? प्रिंसिपल और टेक्निक का, जिससे क्या होता है, जिसे आप अपने अकाउंटिंग में क्या करते हो बेटा, यूज़ करते हो। तो ये डिफरेंस क्लियर हो गया कि नहीं हो गया? भाई तीन नंबर का सवाल या चार नंबर का सवाल आपसे पूछ सकता है कि explain the book keeping, accounting and accountancy. तो बेटा जी बताओ, तैयार हो गया कि नहीं तैयार हो गया? चलें आगे अब हम लोग, आइए फिर आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट पॉइंट की तरफ चलते हैं। और नेक्स्ट पॉइंट हमारा क्या कहता है, बहुत ध्यान से देखो। और नेक्स्ट पॉइंट हमारा क्या कहता है बेटा, देखेंगे ज़रा ध्यान से। कहता है difference between the book keeping and accounting, difference between book keeping and the accounting. एक मिनट बस, चलिए। Difference between book keeping and accounting, ये बेटा एग्जाम में अगर क्वेश्चन आया तो मान के चलिए पाँच नंबर का आएगा। दो ठो नहीं बेटा, ये देखो <laughs> मतलब दो ठे स्क्रीन पे दिखा तो यही दो ठू, नहीं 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 नहीं, ये दो ठो नहीं, इसके नीचे भी है। आइए देखो एक चीज़ जानो ए भैया, इस चीज़ में जो सबसे पहला पॉइंट है मीनिंग, अगर आपको याद रखना है सबसे पहले आप क्या लिख सकते हो? पहला पॉइंट मीनिंग, बताओ याद हो जाएगा, याद है कि नहीं याद है? मीनिंग लिख लीजिए, अकाउंटिंग की मीनिंग लिख लीजिए और बुक कीपिंग की क्या लिख लीजिए, मीनिंग लिख लीजिए। फिर उसके बाद अगला पॉइंट क्या कहता है आपका, स्कोप। स्कोप का मतलब क्या होता है? इसको कहते हैं क्षेत्र। तो देखो बुक कीपिंग में क्या क्या शामिल है बताओ, चार चीज़ें बताई थी ना। पहला क्या, आइडेंटिफिकेशन, पहला आइडेंटिफिकेशन, मेजरमेंट, फिर रिकॉर्डिंग, फिर क्लासिफिकेशन। अच्छा इसमें क्या है, इसमें क्या है, बुक कीपिंग है ना। बुक कीपिंग के बाद क्या है बेटा, समराइजिंग, एनालाइजिंग और समराइजिंग, एनालाइजिंग, इंटरप्रिटेशन और कम्युनिकेशन। हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा? ठीक, ऑब्जेक्टिव की बात करते हैं। इसका ऑब्जेक्टिव क्या है कि ये सिर्फ और सिर्फ systematic record of financial transaction के लिए रिस्पॉन्सिबल है। ये सिर्फ किसके लिए रिस्पॉन्सिबल है? Systematic record of financial transaction के लिए रिस्पॉन्सिबल है। जबकि ये क्या है बेटा, ये आपका प्रॉफिटेबिलिटी और फाइनेंशियल पोजीशन के लिए रिस्पॉन्सिबल है। यानी ये बिजनेस की प्रॉफिट सिचुएशन को एक्सप्लेन करता है, बिजनेस की फाइनेंशियल पोजीशन को एक्सप्लेन करता है। ओवरऑल ये बिजनेस के हर एक चीज़ को क्या कर देता है, एक्सप्लेन कर देता है। क्लियर हो गया, ये तीसरा पॉइंट भी क्लियर हो गया। अब अगला पॉइंट है बेटा स्टेज। जरा सामने देखिए, स्टेज की बात करते हैं। ये बेटा कौन सा स्टेज पे है? ये ये प्राइमरी स्टेज पे है। प्राइमरी स्टेज का मतलब क्या होता है सर? अरे प्राथमिक। और ये कौन से स्टेज पे है बेटा? सेकेंडरी स्टेज पे है। सेकेंडरी स्टेज का मतलब क्या होता है? द्वितीय, बाद में। हाँ भाई, पहले कौन आएगा? पहले अकाउंटिंग आएगा, पहले बुक कीपिंग आएगा? पहले बुक कीपिंग आएगा तो वो प्राइमरी हो गया। बाद में क्या आएगा सर? अकाउंटिंग आ गया तो वो क्या हो गया? सेकेंडरी हो गया। क्लियर हो गया पॉइंट। फिर नेचर ऑफ जॉब, एक चीज़ जानो, ये अकाउंटिंग का नेचर क्या है बेटा? एनालिटिकल नेचर है। अब आप कहोगे सर एनालिटिकल क्या होता है? एनालिटिकल का मतलब होता है बेटा ओवरऑल रिजल्ट पता करना, एनालाइज करना। एनालिटिकल शब्द बना किससे है? एनालाइज शब्द से बना है। ठीक है, किससे बना है आपके? एनालाइज शब्द से बना है। पॉइंट क्लियर हो रहा है। फिर उसके बाद अगला पॉइंट क्या कहता है आपका? नेचर ऑफ जॉब। यहाँ पे जब नेचर ऑफ जॉब की आप जब बात करते हो तो यहाँ पे क्या लिखा है? रूटीन एंड रिप्रेजेंटेटिव नेचर। मतलब रूटीन का मतलब क्या होता है? ये चलता रहेगा। इसका नेचर, इसका काम क्या है? हर दिन का रूटीन वाला है। हर दिन भाई एक बात बताओ, जो ट्रांजेक्शन आप सेल आउट करोगे, जो ट्रांजेक्शन आप बेचोगे, उसकी रिकॉर्डिंग तो आप करोगे ना। जो लेज़र होता है, जो आपका जर्नल एंट्री होती है, वो हर दिन होती है। लेकिन अगर आप ट्रेडिंग अकाउंट की बात करें, अगर आप पीएल की बात करें, अगर आप बैलेंस शीट की बात करें, तो आप यकीन मानो ऐसा नहीं कि वो दिन एक दिन हो, एक एक दिन बनता है, ना ना, वो एक दिन नहीं होता, बल्कि क्या होता है कि वो साल के आखिरी में बनाया जाता है। जो बैलेंस शीट होती है वो एक निश्चित दिन पे बनाई जाती है, और जो प्रॉफिट एंड लॉस होता है वो साल के किस में बनता है? आखिरी में बनता है। पॉइंट क्लियर हो रहा है? ठीक। फिर उसके बाद लेवल ऑफ स्किल की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर कोई भी स्पेशल स्किल की कोई भी रिक्वायरमेंट नहीं है। और यहाँ पे क्या है बेटा? स्पेशल स्किल की एक हंड्रेड परसेंट रिक्वायरमेंट है। क्यों? क्योंकि जब तक आपको प्रिंसिपल नहीं पता चलेगा, जब तक आपको स्टैंडर्ड्स नहीं पता चलेंगे, तब तक क्या आप अकाउंटिंग कर पाएंगे? आंसर है नहीं सर। क्लियर हो गया? ठीक है। अब देखो इसमें क्या लिखा है, it's require the specialised skill to analyse, so it is the perform by the junior staff, माफ करिएगा सीनियर स्टाफ। और यहाँ पे क्या है कि ये जूनियर स्टाफ के द्वारा क्या किया जा रहा है, प्रिपेयर किया जा रहा है।
क्लियर हो गया? हाँ और क्या, ठीक है। हाँ देखो पहले आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो, हो गया। चलो अब इसका भी स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक। चलो अब नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं बेटा। अब नेक्स्ट पॉइंट हम कल देखते हैं, आज नहीं देखेंगे, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट हम कल देखते हैं। इतनी नोट्स आप लोग पहले प्रिपेयर कर लीजिए। अभी इस चैप्टर में क्या-क्या बचा है वो मैं आपको बता देता हूँ। अभी हम सबसे पहले एडवांटेज देखेंगे, एडवांटेज के बाद आपका डिसएडवांटेज देखेंगे, फिर यूज़र हम लोग ऑलरेडी चर्चा कर चुके हैं, यूज़र के बारे में हम ऑलरेडी चर्चा कर चुके हैं। फिर आ, ये quality character of the accounting information, इसके बारे में बात करेंगे, ठीक है। फिर सिस्टम ऑफ अकाउंटिंग बहुत इंपॉर्टेंट है ये, सिस्टम ऑफ अकाउंटिंग को जानना, और फिर कुछ और चीज़ें एडवांटेज ऑफ डबल एंट्री जो कि हम लोग करेंगे, पढ़ेंगे आगे चल के, और फिर उसके बाद आपका ये चैप्टर जो है ख़त्म हो जाएगा। यानी अभी चार से पाँच टॉपिक आपके बचे हैं जो कि आपके चैप्टर लेक्चर नंबर थ्री में आपके क्या हो जाएंगे, कवर हो जाएंगे। तो आज की क्लास कैसी लगी इसके बारे में आप ज़रूर कमेंट करिए, कमेंट बॉक्स खाली है, आप लोग ज़रूर मैसेज किया करिए। और साथ ही साथ जहाँ से भी आप पढ़ रहे हों आप लिखा करिए कि सर हम इस सिटी से पढ़ रहे हैं, हम हमारा नाम ये है, जो भी है आपका नाम, आप ज़रूर मैसेज किया करिए। थोड़ा सा मोटिवेशन मिलता है हमें जब हम आपके कमेंट को पढ़ते हैं। बाकी आप सभी अपना बहुत बहुत ख्याल रखिए। कोई भी जानकारी चाहिए, कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए किसी भी चीज़ को लेकर, तो आप हमें हमारे नंबर पे मैसेज कर सकते हैं। ख्याल रखिए आप सभी अपना। जय भोलेनाथ, जय हिंद।